और इस वीच एक बड़ी खबर आपको बता दें कि मिमिक्री आर्टिस श्याम रंगिला ने चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है श्याम रंगिला ने प्रधान मंत्री मोदी के खलाफ वारानसी से चुनाव लड़ने के घोशना की है ये बड़ी और आयम जानकारी इस वक्त कि मैं आपको बता रखे है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के खलाफ चुनाव लड़ने का आईलान क्या है मिमिक्री आर्टिस श्याम रंगिला ने माँ गंगा ने बुलाया है आई गंगा मय्या ने अब ढ़िशाव लग्रानसी के बारे में क्या जानते हैं में का इत्फात रखते हैं वारानासी की समयच्याओं से वारानासी के लोगों से गलियों का शहर है काफी development भी किया हूँ नरेंदर मोदी ने पिशले 10 सालों में पहली बार बनारस गई थे मैं भी पहली बार ही जाओँगा और बिल्कुल ठोकके जायेंगे और बनारस की जनटा का वैसे आप यहार हमें भी मिलेगा एतिनाम जी अगर नामंकन के बाद में चलते नामंकन में राहुल गांदी का फ़ोन आजाता है या नरंदर मोदी से बात हो जाती है तो वो किस तरीके से आप से बात करेंगे और आप किस तरीके से बात्चित करेंगे एक बार तुरह बताईए मिमिक्री करके देखिए मोडी जी का फोन आगा ना तो मोडी जी यही बोलेंगे कि मित्रों। यह जोआ मरगीला है, जैसा कि मैंने काया था कि जो भासा में समझेगा, मैं उसको उसी भासा में जवाब दुंगा। तो यह शामरंगीला तो इसको गंभिरता रेगा जी। यह पो मुझे ही मेरी जवाब देने लिए बना रहा है. एक और कॉंग्रेस को तो केंडिदेट भी नहीं मिल रहा है आप तो बहतर केंडिदेट हो सकते थे क्वाइन हैं प्रदेश दिक्स को लडना पड़ रहा हैं तो केंड़िडेट मिल ने रहा वो खुद ही लड़ रहा है और मैं यहीं सोचा मैंने का जब कॉंग्रेस के प्रेजिदेंटी बहां से लड़ रहे हैं तो मैं उनको कैसे कहूंगा मैं आम आदमी पार्टी जुड़ा था तो अब आम आदमी पार्टी गठबंदन में वो लड़ रहे है तो मैं उनको कह नहीं सकता उनकी कोई इच्छा होगी कि यहां कोई आया है लड़ने के लिए वो अगर समर्थन नेगे या कुछ बातचीत करेंगे तो बहुत स्वागत है और राहूल गांदी की मिमिक्री अगर फोन आ जाता है तो वो कैसे होगी राहूल गांदी जी तो बनारस और पूरा माहोल है उसको देख करके यही बात कहेंगे कि देखिए भाईया देखिए मैं तो यही कहूंगा कि यह चुनाव देख करके मुझे संचिड नरेंद्र मोधी की आवास में अलग-अलग निताओं की आवास में मिमिक्री करके सोचल मीडिया पर च्छाय रहते हैं